हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए चार breakout और ब्रेकडाउन स्टॉक लेके आया हूँ, जो आप कल कल यानी कि एक सितंबर 2022 को वो लेवल के ऊपर या नीचे जाते हैं तो उसमें अच्छी रैली दिखा सकते हैं। तो उससे पहले गाइज आपको बता दूं कि कल मैंने एक strategy के ऊपर वीडियो डाला था, मोमेंटम स्टॉक कैसे ढूंढते हैं, उसमें जो ऑप्शन बाइंग करते हैं उनके लिए सबसे हेल्पफुल होता है। उसके अलावा भी आप अगर जॉब करते हो, पार्ट टाइम ट्रेडिंग करते हो तो डेली चार्ट के ऊपर सबसे बेस्ट strategy है, आराम से आपको दो तीन दिन में अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। तो उसके ऊपर वीडियो बनाए तो जाके अगर देखा नहीं है तो देख सकते हो। उसके अलावा आज सुबह मैंने एक वीडियो डाला था, लेट्स मेक मनी टुगेदर वाला वीडियो। उसमें क्या है कि मैं आपको हर मंथ के एंड में यानी कि इकतीस तारीख, आज अगस्त महीने का लास्ट दिन है, तो आज मैंने आपको तीन स्टॉक ऐसे बताए जो आप कल से पोजीशन ले सकते हो एक सितंबर से, यानी कि अपनी ऑलवेज बाइंग डेट होगी एक तारीख, एक, एक डेट, यानी कि एक या दो, जब भी ओपन मार्केट होगा वहाँ पे अपने बाई करेंगे। उसके बाद अपने पोजीशन को होल्ड करेंगे जब तक अपना स्टॉप लॉस यानी कि एग्जिट सिग्नल ना मिले। उसमें कभी-कभी दो महीने भी लग सकता है, दो साल भी लग सकता है, लेकिन आपको क्या करना है, पूरा उसका जो ट्रेंड है पूरा राइड करना है। उसमें कभी-कभी आपका एक स्टॉक होता है ऐसा कि वन एक्स टू एक्स का भी रिटर्न आपको एक साल में दे देगा। तो ऐसे मैंने तीन स्टॉक बताए, तो कल से मैं खुद भी बाय करने वाला हूँ। मेरे पोर्टफोलियो में वैसे भी एक दो स्टॉक ऐसे हैं जो परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है, वो हटा के कल ये स्टॉक मैं लेने वाला हूँ। तो आप भी ले सकते हो। और सबसे बेस्ट है उनके लिए जो जॉब करते हो और जो मार्केट में ज़्यादा टाइम नहीं दे पाते हैं। और इसमें आपको क्या है कि निफ्टी कहीं पे भी गिरे, मतलब एक दो महीना निफ्टी दो तीन महीना नीचे भी रहे तो भी आपके स्टॉप लॉस होने के चांसेस ना के बराबर होते हैं, क्योंकि ये स्टॉक होते हैं मोमेंटम स्टॉक होते हैं, आउट परफॉर्म करते हैं निफ्टी को। अगर निफ्टी टेन परसेंट गिरेगी तो ये स्टॉक सिर्फ चार या पाँच परसेंट ही गिरेंगे, तो आपके स्टॉप लॉस होने के ना के बराबर चांसेस होते हैं और आराम से आप मार्केट से पैसा कमा सकते हैं। तो उसके ऊपर ये वीडियो डाला है तो जाके देखोगे तो उसमें रूल्स भी आपको समझ में आएगा कि क्या रूल्स है, वो सब डिटेल में समझ में आएगा, तो ये जाके देख लेना। तो अभी अपने चलेंगे, मैंने आपको जो ट्यूसडे को ट्रेड दिए थे उसका परफॉर्मेंस दे लेते हैं। उसके बाद आज वेनसडे को मार्केट में छुट्टी है गणेश चतुर्थी की, तो आप सभी को हैप्पी गणेश चतुर्थी। और अभी अपने ट्यूसडे के ट्रेड देख लेते हैं। निफ्टी आपको पता होगा मंडे को शाम को वीडियो बनाया था, ट्यूसडे के लिए आपको बोला था निफ्टी सत्रह तीन सौ अस्सी के ऊपर बहुत अच्छा पॉजिटिव है। तो निफ्टी में देखो कितनी अच्छी रैली आई, सत्रह सेवन सेवेंटी सिक्स का हाई मारा था, सत्रह सात सौ छिहत्तर का हाई मारा था। उसके बाद एक स्टॉक था कंसाई नेरोलैक, चार सौ नब्बे के ऊपर बाय बोला था, स्टॉक ने पाँच सौ नौ का हाई मारा था, अभी करीब उसके आसपास ही क्लोज दिया है। तो ये स्टॉक ने भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया। डेल्टा को अपने ओपन प्राइस पे ही बाय बोला था, ओपन प्राइस के आसपास ही क्लोज दिया है। तो अगर किसी ने पोजीशन बनाई तो वो अभी भी अपना रनिंग ट्रेड है, तो उसमें स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करके रख सकते हो। उसके बाद चौथा स्टॉक था एच एस सी एल, उसमें क्या था कि बाय ऑन डिप था, लेकिन मार्केट ही थोड़ा ऊपर खुला था तो उसकी वजह से अपना बाय लेवल आया नहीं था, तो उसको हमने डिडेंट एक्टिव यानी कि कॉल एक्टिव नहीं हुआ था। तो ये ट्यूसडे के ट्रेड हो गए। अभी मैं आपको कल के थर्सडे के ट्रेड बताऊंगा एक सितंबर के। तो उसमें पहला स्टॉक का नाम रहेगा KSB।
KSB को आपको क्या करना है, बाय करना है। बाय करने का मैं आपको लॉजिक समझा देता हूँ। और गाइज अगर आपके पास टेलीग्राम है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। देखो मैं उसके अलावा भी अच्छे अच्छे चार्ट पैटर्न है, जैसा कि आप देख सकते हो inverted head and shoulder pattern आपको उसके बाद दिया था, कल ही दिया था शायद। तो ऐसे ही अच्छे अच्छे आपको ट्रेड देता रहता हूँ। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन होगा तो क्या है कि आप चार्ट पैटर्न देख देख के भी chart analysis सीख सकते हो और मार्केट से कैसे पैसे कमाना है वो बहुत ईजी है, लेकिन आपको डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है। तो ऐसे अच्छे अच्छे ट्रेड आपको मिलते रहेंगे। तो टेलीग्राम अगर आपके पास है तो ज्वाइन कर सकते हो, तो उससे आपको बेनिफिट ही होगा। तो अभी KSB को बाय करना है, प्योरली price action के हिसाब से अपने इसमें एंट्री लेंगे। तो मैं आपको समझा देता हूँ कि कहाँ पे स्टॉक को बाय करना है। तो आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक कर क्या रहा है, तो रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट सेटअप के हिसाब से स्टॉक को बाय करेंगे। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है KSB। KSB को बाय करना है। देखोगे ध्यान से स्टॉक ऊपर जा रहा था, रिजेक्शन मारा ऊपर गया, रिजेक्शन मारा ऊपर गया, यानी कि बार बार ये एरिया से क्या कर रहा था, स्टॉक रिजेक्शन ले रहा था। फाइनली उसने breakout दे के ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद वो रिटेस्ट करने नीचे आया, यानी कि स्टॉक का ये क्या हो गया, पहले सप्लाई था, अभी यहाँ पे स्टॉक का डिमांड जोन बन गया। तो पहला रीजन के सही में स्टॉक ऊपर जाके रिटेस्ट करने नीचे आया। तो यहाँ पे तो आया, लेकिन अपने को कॉल कब एक्टिव होगा, जब भी रिटेस्ट कैंडल का हाई होता है वहाँ उसके ऊपर जब भी ट्रेड जाता है तो कॉल एक्टिव हो जाता है। तो आप देखोगे तो ट्यूसडे को स्टॉक ने ये जो रिटेस्ट कैंडल थी रेड कलर की, उसके ऊपर हाई मारा था और ऊपर गया था, यानी कि लॉजिकली कॉल एक्टिव हो ही चुका है। अभी यहाँ पे कॉल एक्टिव है तो स्टॉप लॉस कौन सा आना चाहिए, ये जो रिटेस्ट कैंडल है उसका लो क्या हो जाएगा, आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो ये स्टॉक को मैंने बाय इसलिए बोल रहा हूँ, देखो अभी कितना है सी एम पी इसका उन्नीस सौ तेरह पॉइंट पिस्तालीस है, लेकिन आप अभी मैंने एस जी एस निफ्टी देखी करीब वो सत्रह पाँच सौ यानी कि करीब सत्रह सात सौ पचास पे क्लोज दिया था, ढाई सौ तीन सौ पॉइंट नीचे खुलने के बहुत हाई चांस है। तो मे बी ये स्टॉक उन्नीस सौ तेरह है तो ये भी मे बी स्टॉक अठारह सौ नब्बे या अठारह सौ अस्सी पे स्टॉक खुलेगा। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। वहाँ पे अगर स्टॉक खुलता है ओपन प्राइस पे, वहाँ पे स्टॉक को बाय करना है, उसके उससे क्या आपका रिस्क रिवॉर्ड अच्छा हो जाएगा, स्टॉप लॉस ये रहेगा और स्टॉक में गिरावट आने के बाद फिर से स्टॉक कल ऊपर चला जाएगा। तो इस स्टॉक को क्या करना है, कल ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, स्टॉप लॉस लगाना है अठारह सौ तीस का। फिर से स्टॉक में ऊपर की साइड उन्नीस सौ पचास और दो हज़ार के लेवल वो भी एक से सात दिन में दिखा सकता है, एक से सात दिन, क्योंकि अपने प्योरली price action के हिसाब से इसमें एंट्री लेंगे। तो पहला स्टॉक हो गया KSB जो Buy on dip करना है, यानी कि गिरावट में कल ओपन प्राइस पे ही बाय कर सकते हो। और अभी एस जी एस निफ्टी तो वही इंडिकेशन दे रहा है कि कल गैप डाउन ही ओपन होगा, तो देखते हैं कल क्या होता है। अभी मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है फेम इंडस्ट्री। फेम इंडस्ट्री को आपको करना क्या है, डेली चार्ट के ऊपर इसमें भी एनालिसिस करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो डेली चार्ट है, स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो फेम इंडस्ट्री स्टॉक का नाम है। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है डेली चार्ट पे। आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, ऊपर गया, फिर से सपोर्ट लिया, फिर से ऊपर गया। उसके बाद ध्यान से देखोगे तो एग्जैक्ट सपोर्ट कैंडल वहाँ पे ओपन हुआ और उसके बाद अच्छे से ऊपर की साइड ग्रीन कैंडल बना के ऊपर क्लोज दिया, यानी कि आप मान सकते हो कि उसका प्रीवियस में भी यहाँ पे सपोर्ट था, उसके बाद स्टॉक आया, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, फिर से नीचे आया और यहाँ पे भी सपोर्ट लिया। और यहाँ पे तो उसका जो पहले सपोर्ट था वो भी रिस्पेक्ट किया और यहाँ पे ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिल रहा है और स्टॉक अभी यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो कल मे भी ये स्टॉक भी गिरा, क्योंकि मार्केट पूरा गैप डाउन ही ओपन होगा तो स्टॉक ये नीचे गिरावट में ही ओपन होगा तो आपको अच्छे से सस्ते में स्टॉक मिल जाएगा। अभी सी एम पी पंद्रह सौ पॉइंट पचपन, तो आपको ओपन प्राइस पे स्टॉक को बाई करना है, चौदह सौ तीस का स्टॉप लॉस लगाना है, क्योंकि आप देखोगे तो मल्टीपल टाइम स्टॉक कर क्या रहा था, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, तो ये क्या हो गया उसका स्टॉप लॉस एरिया हो गया। तो स्टॉक में गिरावट आएगी तो भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके फिर से स्टॉक ऊपर जाने के बहुत हाई चांस है। तो 1430 का स्टॉप लॉस लगा के स्टॉक में 1550 और 1600 के लेवल दिखा सकता है। टाइम पीरियड रहेगा एक से सात दिन, वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये अपना दूसरा स्टॉक हो गया फेम इंडस्ट्री, जो आप कल बाय कर सकते हो, ओपन प्राइस पे ही बाय करना है। अभी मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है INDIGO। INDIGO को आपको क्या करना है, बाय करना है। इसमें भी आपको लॉजिक के साथ समझाता हूँ। डेली चार्ट के ऊपर अपने क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो, INDIGO स्टॉक का नाम रहेगा। रीजन क्या है बाय करने का, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, buy on dip with Adx है, यानी कि आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक डेली चार्ट में यहाँ पे सपोर्ट लिया, उसके बाद यहाँ पे मल्टीपल सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर से सपोर्ट लिया, फिर से ऊपर गया और फिर से यहाँ पे सपोर्ट लिया। और सपोर्ट लेने के बाद जो सपोर्ट कैंडल थी उसका भी हाई ब्रेक करके स्टॉक ने ऊपर की साइड अच्छे से क्लोज दिया है। तो अपने पहला रीजन की स्टॉक क्या कर रहा है, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट को फॉलो कर रहा है। दूसरा रीजन है ये अपना एक्स्ट्रा है, ऐसा ज़रूरी नहीं कंपलसरी कि हर बार होना ही चाहिए, लेकिन जब भी होता है तो उससे क्या होता है कि आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है और ये स्टॉक को आपको मतलब कॉन्फिडेंस देता है, इसको होल्ड करके रख सकते हो। रूल्स क्या है, Adx की वैल्यू 25 के ऊपर होती है, williams are की वैल्यू माइनस अस्सी आती है, तो वो क्या होता है स्टॉक का लास्ट स्विंग होता है, स्टॉक यहाँ से रिवर्स मार के ऊपर जाने के लिए रेडी होता है। तो आपको इस स्टॉक को मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें अगर कल नीचे भी थोड़ा स्टॉक ऐसे खुलता है तो भी कहीं ना कहीं डे एंड में तो फिर से स्टॉक ऊपर ही चला जाएगा। तो INDIGO को आपको करना है क्या है, दो हज़ार सोलह पॉइंट आठ पे तो ओपन प्राइस पे कल बाय करना है, 1930 का स्टॉप लॉस लगाना है, टारगेट आएगा 2050 और 2100 का टारगेट आ सकता है। टाइम पीरियड एक से सात दिन लग सकता है। 1930 यानी कि उसका प्रीवियस में जो ये सपोर्ट लिया था वो कैंडल क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका सपोर्ट रह जाएगा। अगर गिरावट में भी कल मार्केट खुलता है तो भी आप स्टॉक को बाय कर सकते हैं। और अभी मैं आपको चौथा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है बालकृष्ण इंडस्ट्री। बालकृष्ण इंडस्ट्री को आपको सेल करना है। अब तक मैंने तीन आपको बाइंग वाले स्टॉक बताए, अभी मैं आपको इसको सेलिंग वाला स्टॉक बता रहा हूँ, लेकिन कंडीशनल सेलिंग करना है। इसमें कौन सा लॉजिक अपने अप्लाई करेंगे, support becomes resistant. Daily chart के ऊपर एनालिसिस करेंगे प्रीवियस स्टॉक में, जैसे कि रेसिस्टेंट बिकम सपोर्ट था, इसमें उल्टा हो जाएगा क्योंकि स्टॉक डाउन ट्रेंड में चल रहा है। आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, उसके बाद ऊपर गया, फिर से यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, उसके बाद फिर से ऊपर गया और ध्यान से देखोगे तो उसका सपोर्ट अभी यहाँ पे सीधा गैप डाउन होके यहाँ पे नीचे खुला था स्टॉक, और अभी वहाँ से यहाँ पे स्टॉक आया हुआ है। तो आप इसको मान सकते हो कि ये स्टॉक का क्या था, पहले सपोर्ट एरिया था, अभी यहाँ पे ये स्टॉक का क्या हो जाएगा, रिजेक्शन एरिया हो जाएगा और स्टॉक यहाँ से रिवर्स आने के बहुत हाई चांस है। लेकिन अपने को कंफर्मेशन चाहिए कि सही में स्टॉक के सेटअप को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसके लिए आपको अगर ये जो रिजेक्शन कैंडल यहाँ पे है, मतलब यहाँ पे जो क्लोज हुई है, अगर यहाँ से स्टॉक समझो कि उसका लो ब्रेक करके नीचे कल कैंडल बनाती है तो कंफर्म हो जाएगा कि स्टॉक ये सेटअप को फॉलो कर रहा है और स्टॉक फिर से गिरावट आने के बहुत हाई चांस है और प्रीवियस में उसका जो लो था वहाँ तक भी स्टॉक गिर सकता है। तो आपको इसको बालकृष्ण इंडस्ट्री को बालकृष्ण इंडस्ट्री को सीएमपी कितना है, दो हज़ार छियालीस पॉइंट पाँच पैसा है, तो सेल बिलो 2015। अभी सीएमपी पे तुरंत नहीं सेल करना, 2015 के नीचे कल जाता है स्टॉक तो सेल कर सकते हैं। 2055 का स्टॉप लॉस लगाना है, यानी कि जो उसका हाई कैंडल का हाई रहेगा वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, इसका लो के नीचे आप इसको सेल कर सकते हैं। तो जैसे गिरावट आएगी तो स्टॉक में 1970 और 1950 के लेवल दिखा सकता है। टाइम पीरियड है एक से तीस दिन, सॉरी एक से तीन दिन। तो गाइज देखो सेलिंग साइड में मैं ज़्यादा टारगेट नहीं देता क्योंकि सेलिंग साइड में इतना रिस्क रिवॉर्ड अच्छा नहीं होता, इसलिए मैं टाइम पीरियड भी एक से तीन दिन ही दिया है। और आपको ये भी ध्यान में रखना है कि बालकृष्ण इंडस्ट्री एक कैश का प्राइस है, स्पॉट प्राइस है, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है, फ्यूचर का अलग प्राइस हो सकता है। तो आपको इसको सेल करना है, लेकिन 1970 और 1950 पे प्रॉफिट भी बुक करना रहेगा। तो ये सेलिंग साइड का स्टॉक हो गया। तो गाइज मैंने आपको टोटल चार स्टॉक बताए। चार में पहला स्टॉक है KSB, ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, फेम इंडस्ट्री भी ओपन प्राइस पे बाय करना है, INDIGO भी क्या करना है ओपन प्राइस पे बाय करना है, यानी कि तीन स्टॉक है जो ओपन प्राइस पे बाय करना है। सिर्फ एक बालकृष्ण इंडस्ट्री रहेगा जो कंडीशनल सेलिंग रहेगी, वो आपको ध्यान में रखना है। और उसके अलावा गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। अगर टेलीग्राम है तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो। और कल मिलते हैं नए वीडियो में। और गाइज प्लीज़ ये वीडियो देखना मत भूलना क्योंकि इससे आपको हेल्पफुल होगा, ये वाला और मोमेंटम स्ट्रेटेजी के ऊपर भी बना है। और उसके अलावा भी मैं शॉर्ट्स भी डालता रहता हूँ। देखो एक सितंबर को मैं जो अभी स्टॉक बताया उसके अलावा भी breakout स्टॉक दो बताए, वो लेकिन शॉर्ट्स में बताए, तो वो भी आप देख सकते हो, उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे, जैसे कि ट्यूसडे को मैंने BEPL दिया था शॉर्ट्स में, BEPL 122 के ऊपर बोला था और स्टॉक ने अच्छा रैली दिखाई, 122 के बाद स्टॉक 127 28 भी गया था। तो ऐसे भी स्टॉक्स होते हैं तो आप शॉर्ट्स भी देखना मत भूलना। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, bye bye, take care.